तो कैसे हो भाई लोग, हो चुके हैं फिर से अनदर वीडियो के साथ में बैक। और भाई आज का जो हमारा टॉपिक है वो है हमारा ट्री, डेटा स्ट्रक्चर का ट्री पे हम लोग आ चुके हैं। सो भाई आ, हमने आ, अगर तुमने मेरा तुम मेरा वीडियो फॉलो कर रहे हो तो मैंने ट्री ट्री नहीं, मैंने मतलब आ, क्या बोलते हैं उसको, अरे यार तुम लोग इतना मतलब परेशान करते हो ना कमेंट में कि मैं टॉपिक भी भूल जाता हूँ यार। यार कमज़ोर हूँ पढ़ने में यार, समझा करो, तुम्हारे तरह ही बैक बेंचर हूँ। कल तुम्हारा अगर एग्जाम है, तुम इस वीडियो को अभी देख रहे हो, तुम मेरे तरह बिल्कुल पढ़ने वाले नहीं हो, तुम एक लेजेंड हो, तुम टॉपर हो, तुम कुछ तगड़ा करने वाले हो। तो भाई मैंने डीएस जो है, डेटा स्ट्रक्चर जो है, उसका ऑलरेडी इंट्रोडक्शन दे दिया था तुमको कि लीनियर डेटा स्ट्रक्चर क्या होता है, नॉन लीनियर डेटा स्ट्रक्चर क्या होता है, लीनियर में क्या क्या हमारे पास है और हमारे पास नॉन लीनियर में क्या क्या है, जिसमें हम लोग नॉन लीनियर डेटा स्ट्रक्चर पढ़ रहे हैं। जिसमें देखो लीनियर क्या होता है, हैव टू और मोर नेबर्स, जिसमें दो और दो से अधिक नेबर हो उसको क्या बोलते हैं, लीनियर डेटा स्ट्रक्चर। ठीक है भाई, जिसमें दो ही हो सिर्फ उसको क्या बोलते हैं, लीनियर। हैविंग टू और मोर नेबर, जिसमें दो और दो से अधिक नेबर हो, पड़ोसी हो, उसको क्या बोलते हैं, नॉन लीनियर डेटा स्ट्रक्चर। भाई एक नंबर का क्वेश्चन तुमको मैंने बता दिया, चलो इसी बात पे चैनल को सब्सक्राइब करो। ठीक है, तो उसमें हम लोग नॉन लीनियर डेटा स्ट्रक्चर में ट्री, ग्राफ, हैशिंग बहुत कुछ आता है, तो उसमें हम लोग ट्री पढ़ रहे हैं अभी, नॉन लीनियर डेटा स्ट्रक्चर। उसमें जैसे लीनियर में हमने लिंक लिस्ट, एरे वगैरह बहुत कुछ पढ़ा था, स्टैक, क्यू, जिसने वीडियो देख रखा उसको पता है, जिसने नहीं देख रखा है जय सिया राम। ठीक है, तो भैया ट्री स्टार्ट करते हैं। तो ट्री जो है, आ, ट्री मतलब कोई अगर डेफिनेशन तुमको पूछ ले, हाँ और हाँ नोट्स के लिए तुम इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो भाई। कमेंट में कोई भी नहीं लिखेगा कि पीडीएफ अपलोड करो, भाई मैं पीडीएफ अपलोड करने वाला नहीं हूँ, इसका स्क्रीनशॉट ले लो। जिसको राइटिंग समझ में नहीं आ रहा मेरे वीडियो को पूरे अच्छे तरीके से देखो भाई। नोट्स बनाने का कोई परेशानी रखो ही मत तुम लोग। नोट्स भाई कल तुम्हारा एग्जाम है, तुमने पूरी साल पढ़ाई किया नहीं, अभी तुम खा का नोट बनाओगे यार। तो अभी सुनो बस मेरी बातों को, अगर तुमको नहीं समझ में आया वीडियो तो भाई आके चैनल डिलीट कर देना। चलो स्टार्ट करते हैं। ट्री, ट्री क्या होता है, कोई एक नंबर में पूछ लिया व्हाट इज ट्री, तो बोलोगे tree is a non linear data structure which is made up of node and edges. ठीक है, ये जो देख रहे हो, देखो ये ट्री का एक डायग्राम है जिसमें ये गोला गोला जो तुम देख रहे हो इसको बोलते हैं नोड, और ये जो लाइन निकला हुआ है जो एक दूसरे को कनेक्ट किया हुआ है गोले को, उस लाइन को बोलते हैं एज। तो बोल दोगे कि नॉन लीनियर डेटा स्ट्रक्चर है जो कि कलेक्शन किसका है, ये गोला का और ये लाइन का। तो गोला को बोलते हैं, अंग्रेजी में लिखना पड़ेगा, तो गोला को बोल दोगे तुम क्या, नोड, और इस लाइन को बोल दोगे एज। तो सिंपल है, कलेक्शन ऑफ गोला एंड लाइन या collection of edge and what, node. Simple है भाई। कोई इसका एप्लीकेशन पूछ ले कि कहाँ कहाँ यूज होता है भाई, तो एच टी एम एल में, डी बी एम एस में, बाइनरी सर्च ट्री में, ये सब इसका एप्लीकेशन है। ठीक है, अब जैसे सपोज ये तुम्हारा क्या है, एक ट्री है, तो ये तुम्हारा सबसे ऊपर जो होता है उसको बोलते हैं रूट नोड। ठीक है, उसके बाद जैसे देखो two five and twelve are children of ten two five twelve दस जो है वो रूट नोड है। ये सबके लिए सब, ये ट्री का सबसे जो रूट नोड है वो क्या है? सबसे ऊपर जो होगा उस जिससे और सभी जो निकला होता है उसको बोलते हैं रूट। रूट मतलब जड़। तो रूट नोड जो है वो सबसे ऊपर वाला जो होगा उसको बोलते हैं रूट नोड। अब ये सभी जो है इनके क्या है, बच्चे हैं। दस का बच्चा कौन है? दो है, पाँच है, बारह है। वैसे तो सभी है, लेकिन मेन क्या है, टू पाँच, दो पाँच और बारह क्या है, चाइल्ड है। Fifty one, fifty and one are child of ten. अब टेन का कौन है? Fifty one, fifty one are child of ten. Fifty one जो मैंने ऑलरेडी तुमको बताया कि दस के सभी क्या है, चाइल्ड। ये दस के नीचे जो भी है टू थ्री फोर ये सब जितने हैं सभी क्या है, चाइल्ड है। Ten is the parent of two five and twelve. Two five and twelve, ten क्या है, पेरेंट है, और ये सभी क्या है, बच्चे हैं। वही मैं जो है अच्छे तरीके से लिखा हुआ है। कुछ कुछ टर्म है जो डायरेक्ट पूछते हैं एक नंबर में, वो देख लेते हैं भाई। लीफ नोड क्या होता है? अब देखो ऐसा नोड जिसका कोई भी बच्चा ना हो, हैविंग नो चाइल्ड, इसके आगे कोई भी लगा हुआ है, देखो इसके आगे कोई, जैसे फाइव, फाइव लीफ नोड नहीं है किसके, क्योंकि इसके आगे क्या है, फिफ्टी लगा है, इसके आगे क्या है, वन लगा है, इसके बच्चे हैं। Internal node, node with at least one child. Internal node एक fifty, twelve, it is two, five, twelve, these are called internal node, क्योंकि इनके कम से कम एक बच्चे हैं, अधिक से अधिक कितने भी हो सकते हैं। Root node, special node without any parent. अब रूट नोड का कोई डेफिनेशन तुमको पूछ ले जिसका कोई पेरेंट ही ना हो, मतलब स्टार्ट इसी से हुआ है, ठीक है। एंसिस्टर्स, एंसिस्टर्स मतलब पूर्वज। जैसे fifty five and ten are ancestor of twenty three, fifty five and ten, देखो fifty five and ten are ancestor of twenty three. अब देखो ट्वेंटी थ्री है, इसके पूर्वज कौन है, इसके दादा परदादा कौन है, पचास, पाँच, दस, यही सब है ना। अगर तुम्हारे दादाजी तुम्हारे परदादा है ना, तुम्हारे से पहले आए ना, तो, तो ये जो है किससे बना, पचास से बना। पचास जन्म दिया है ट्वेंटी थ्री को, पचास को कौन जन्म दिया, पाँच दिया, पाँच को कौन दिया, दस दिया। सबसे बड़े दादाजी ये है, उसके बाद ये है, उसके बाद ये है, उसके बाद ये है। तो ट्वेंटी थ्री के एंसिस्टर्स कौन है कि ये सब हो गए जिससे ये पैदा हुआ है ट्वेंटी थ्री। अब है डिसेंडेंट। डिसेंडेंट मतलब जब तुम्हारा बच्चा होगा उसको बोलेंगे क्या, डिसेंडेंट। सपोज करो फाइव है तो फाइव का डिसेंडेंट क्या है, fifty one, nine, nineteen and twenty three. Five, fifty, twenty three all are descendant of ten. Ten कहाँ है भाई, टेन ये लो, तो फाइव, हाँ टेन का ले लो। टेन का कौन कौन है डिसेंडेंट, वैसे तो सब टेन का डिसेंडेंट है, बट एक एग्जांपल ले लो, फाइव, फिफ्टी एंड नाइनटीन, ये क्या है, डिसेंडेंट है, आने वाला है, ठीक है। अब बात करते हैं किसकी, साइज ऑफ नोड की। भाई जो मैं बता रहा हूँ ना, बहुतों को समझ में आ रहा होगा कि भाई बकवास कर रहा है, भाई तुम बहुत बड़े क्या है, गाली देने का मन कर रहा है भाई, कम से कम अभी तो दो मिनट सुन लो यार, पूरे इंपॉर्टेंट है, एक नंबर में डायरेक्ट आता है क्वेश्चन, वाइवा में आ जाएगा भाई, नहीं आया एग्जाम में तो। बात करते हैं साइज ऑफ नोड की, number of descendant including itself, उसको क्या बोलते हैं, Size of a node. अब सपोज करो फॉर एग्जांपल फाइव का हमको जो फाइव है, जो फाइव नोड है उसका हमको साइज पता करना है, तो यहाँ से लेकर के लंबे रास्ते तक पहुँच जाएंगे, लाइक एक दो तीन, तो इसका साइज क्या है फाइव का, फाइव नोड का साइज क्या है एक दो तीन, ठीक है, लंबा जो जाएगा उसको गिनेंगे, ठीक है, यानी कि फाइव से वन पे चले गए तो उसका साइज बोल देंगे वन टू, खुद को भी गिनेंगे और लंबा जो है रास्ता ट्रैक करेंगे अंत तक। तो फाइव का साइज, जैसे ट्वेल्व का साइज है, ट्वेल्व का तो एक ही रास्ता है तो वन टू बोल देंगे। जैसे टेन का, तो टेन का कहाँ जाएंगे, एक दो तीन चार, चार होगा टेन जो नोड है उसका साइज। तो है ये size. Height of node, length of the longest path from node to any leaf node, वही सबसे लंबा जो पाथ है वो क्या हुआ, height of the node. Like ten का है तो टेन का सबसे ज़्यादा हाइट, हाइट सबसे कौन सा है साइज बड़ा, तो इधर से दस पाँच पचास उन्नीस, टोटल कितने नोड है इसमें, एक दो तीन चार, तो इस ट्री का हाइट क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा। भाई नोड से स्टार्ट करोगे रूट नोड से, और जहाँ तक वो लंबा सबसे ज़्यादा गिनती में पहुँचे वो तुम हाइट बोल दोगे। Height of leaf node is zero, तो लीफ नोड का हाइट क्या होता है, ज़ीरो। अब सपोज करो ट्वेंटी थ्री का हमको हाइट निकालना है, इसके नीचे तो कुछ है ही नहीं, कैसे निकालेंगे, तो इसीलिए बोलते हैं कि लीफ नोड का हाइट क्या होता है, ज़ीरो होता है। और सेकेंड पेज है, और ये तुम्हारा इसी के साथ ट्री जो है तुम्हारा बेसिकली कंप्लीट हो जाएगा। इसके ऊपर ट्री में कुछ नहीं आता है, और जो एक्स्ट्रा टॉपिक्स है वो मैं कवर करा दूंगा तुमको ट्री में, बट ट्री में इससे ऊपर कुछ नहीं आता भाई। इसी को पढ़ाने के लिए एक दो लेक्चर बनाते हैं मास्टर्स बीस बीस घंटे के, कॉलेज में तो भाई छोड़ ही दो, एक महीना आराम से भाई ले लेते हैं। Height of tree, root node का हाइट। अच्छा देखो ये था height of node. Height of node क्या हो गया भाई, किसी भी नोड का हाइट जैसे फाइव ले लो तो फाइव का हाइट क्या हो जाएगा, अब साइज में और हाइट में कंफ्यूजन होगा भाई, बहुतों को क्या है साइज में और हाइट में क्या होगा, कंफ्यूजन होगा। तो अगर साइज पूछेगा तो भाई तुम उस नोड को भी इंक्लूड करोगे, बट जब हाइट तुमसे पूछेगा तो तुम उस नोड को इंक्लूड नहीं करोगे। लाइक अगर टेन का तुमको साइज पूछेगा तो तुम बोलोगे क्या एक दो तीन चार, बट अगर टेन का तुमको हाइट पूछेगा तो तुम क्या बोलोगे, एक दो और तीन, लॉन्गेस्ट में जाओगे, ठीक है। इसमें भी लॉन्गेस्ट में जाओगे बट इसमें उस नोड को भी इंक्लूड करोगे, बट हाइट में उस नोड को इंक्लूड नहीं करोगे। डिफरेंस पता चल गया होगा। एग्जाम्पल के तौर पे देखो, छः का हाइट, छः का हाइट जीरो है, चलो कोई बात नहीं, छः क्या है लीफ नोड था। टेन ले लेते हैं, टेन का हाइट थ्री बोल रहा है, तो टेन का हाइट थ्री कैसे बोल रहा है, फाइव फिफ्टी और नाइनटीन, फाइव फिफ्टी और नाइनटीन, टेन को इंक्लूड नहीं किया ना बट यही अगर टेन का साइज़ बोलता, ये टेन जो नोड है उसका साइज़ बोलता तो एक, दो, तीन, चार, टेन को भी इंक्लूड करते तो ये डिफरेंस है साइज़ में और हाइट में, ठीक है? हाइट ऑफ़ नोड समझ में आ गया साइज़ ऑफ़ नोड समझ में आ गया साइज़ में उस नोड को भी कैलकुलेट करोगे इंक्लूड करोगे और हाइट में उस नोड को इंक्लूड नहीं करोगे, उसका लॉन्गेस्ट जो है वहाँ तक जाओगे, ठीक है? अब हाइट ऑफ़ ट्री की बात करते हैं। हाइट तो किसी भी नोड का निकाल सकते हैं बट हाइट ऑफ़ ट्री क्या होता है? Height of root node. Root node का हाइट निकाल लेगे, लोगे अगर तो, तो वो तुम्हारा क्या हो जाएगा? Height of the entire tree, ठीक है? Depth of a node, length of a path from root node to the node. Suppose करो हमको वन का डेप्थ निकालना है तो वन का डेप्थ क्या होगा? टू, सिक्स का भी टू, नाइन का वन, टू एंड थ्री। जैसे नाइनटीन का निकालना है तो वन, टू एंड थ्री, मतलब रूट नोड तक का लेंथ ले लोगे उल्टे में, हाइट में जिधर लेते थे उसका अपोजिट ले लोगे किसमें? डेप्थ में, ठीक है। अब बात करते हैं भाई जनरेशन। अब देखो जो सेम लेवल पे है, लाइक टेन के बच्चे कौन कौन है? टू, फाइव, ट्वेल्व, ये सभी सेम लेवल पे हैं, देख रहे हो, मतलब एक बार में जन्म लिए हैं। अब ट्वेल्व के बाद ना सिक्स जन्म लिया है तो एक बार में जन्म लिए हैं, यानी एक लेवल पे है, इसको क्या बोलते हैं? सेम जनरेशन। सेम लेवल पे, सेम डेप्थ पे है तो डेप्थ पे है तो generation. Sibling nodes with same parent. अब देखो टू फाइव ट्वेल्व जो है सिबलिंग है, क्योंकि इसका पेरेंट क्या है? सेम है, ठीक है। एक आता है binary tree, the tree having zero, बहुत इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट, डायरेक्ट पूछता है what do mean by binary tree. अब आगे जितना भी टॉपिक है सब इसी पे घूमेगा। What is binary tree? The tree having zero और टू चाइल्ड, वन और two child, tree having zero, one और टू चाइल्ड और हैविंग लीफ और इंटरनल नोड। कोई ऐसा भी ट्री जिसके पास एक या एक से अधिक, कोई भी ट्री जिसके पास बच्चे हों उसको क्या बोलते हैं? Binary tree having zero, one और टू चाइल्ड एटलीस्ट, कम से कम, और हैविंग लीफ और इंटरनल नोड, लीफ नोड भी हो और इंटरनल नोड भी हो, उसको क्या बोलते हैं? बाइनरी ट्री बोलते हैं। समझ में आ गया? तो ये एग्जांपल किसका है? बाइनरी ट्री का है। आगे हम और टाइप्स ऑफ ट्री वगैरह करेंगे, बट वन शॉट जो ट्री का है वो इतना ही है। अब जो है नेक्स्ट पार्ट में और कुछ आएगा, लेकिन ये वन शॉट हो गया तुम्हारा, इसके ऊपर ट्री में नहीं आता है। ट्री जो है वो इतना तक ही है। अब ट्री में और सारे टॉपिक्स हैं वो अलग में कवर कराऊंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.